हेलो मेरे शाइनिंग स्टार्स, कैसे हैं आप सब बच्चे? आई होप आप सब लोग बहुत खुश होंगे, बहुत इंजॉय कर रहे होंगे, अच्छा अच्छा खाना खाते होंगे, मम्मी पापा का कहना मानते होंगे और खूब सारी पढ़ाई करते होंगे। So welcome to LEARN FORWARD. आपकी दोस्त, आपकी टीचर अमिता आपका स्वागत करती हैं आपकी हिंदी की क्लास में, जिसका नाम है उजास हिंदी पाठमाला चैप्टर फोर। और आज हमारे पाठ का नाम है, शीर्षक है लालच का फल। तो देखते हैं बच्चों, ये बहुत बढ़िया, बहुत ही मजेदार कविता है और मुझे आशा है, आई होप आपको ये कविता बहुत मजेदार लगेगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मुंह में जैसी मिश्री घोली, मुंह में जैसी मिश्री घोली, म्याऊं म्याऊं बिल्ली बोली, मैं सन्यासी बनकर आई। ये देखो बिल्ली मौसी क्या बनी हुई है, सन्यासी जैसा इन्होंने माला भी पहनी हुई है और गेरवे गेरवे कपड़े भी पहने हुए हैं और ये हाथ में दोनों तरफ ऐसे ऐसे बजाने वाला भी लिया हुआ है। तो बिल्ली मौसी बोल रही है, मैं सन्यासी बनकर आई, करने निकली पुण्य कमाई, डरो नहीं तुम चूहे भाई, खाओ मेरे साथ मिठाई, तुम्हें ज्ञान का पाठ पढ़ाऊं, मीठे स्वर से भजन सुनाऊं, सुन मौसी की झूठी बातें, भूल गया सब चूहा घातें, देख मिठाई मन ललचाया, उसके मुंह में पानी आया, जो ही चूहा बाहर आया, छठ मौसी ने भोग लगाया। और मौसी ने जल्दी से झपट्टा मारा और चूहे को पकड़ लिया। तो कितनी मजेदार कविता है ना ये, कितनी बढ़िया कविता है। लेकिन इस कविता से आपको एक शिक्षा भी मिलती है। इस कविता से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए और दुश्मनों से हमेशा बच के रहना चाहिए, क्योंकि चूहे को तो बिल्ली झट से पकड़ लेती है ना, तो चूहे ने लालच कर लिया और बिल्ली मौसी ने अपना पकड़ के उसे भोग लगा लिया अपना, है ना। तो अब हम चलते हैं अपने प्रश्नों पर। सबसे पहले हमारे शब्द अर्थ हैं। शब्द अर्थ में है सन्यासी। सन्यासी का अर्थ है साधु। पुण्य, पुण्य का मतलब अच्छे कर्म। घाते, घाते का मतलब चालें, चीट, चीट करना। ज्यों ही, ज्यों ही का मतलब जैसे ही। झट का मतलब तुरंत और भोग लगाया मतलब उसको खा लिया, राइट। और अब हमारे क्वेश्चन आंसर, सन्यासी के वेश में कौन आया? सन्यासी के वेश में कौन आया? सन्यासी के वेश में बिल्ली मौसी आ गई थी। किसके मुंह में पानी आया? बिल्ली मौसी के मुंह में पानी आया। और पुण्य कमाई करने कौन निकला? पुण्य कमाई करने के लिए बिल्ली मौसी निकली। मिठाई देखकर किसका मन ललचाया? मिठाई देखकर चूहे का मन ललचाया। और मौसी ने किसका भोग लगाया? मौसी ने चूहे का भोग भोग लगाया। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों में से उचित शब्द छांटकर रिक्त स्थान भरिए। तो म्याऊं म्याऊं बोलती है, तो इसके आगे क्या आएगा? कौन म्याऊं म्याऊं बोलता है? बिल्ली। बिल्ली म्याऊं म्याऊं बोलती है। रंभाती है, कौन रंभाता है? गा, गाय। गाय जो है, गाय रंभाती है। और दहाड़ता है, कौन दहाड़ता है? शेर। शेर जो है वो दहाड़ता है। और भौं भौं करता है, भौं भौं कौन करता है? कुत्ता भौं भौं करता है। जोड़े मिलाइए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोड़े मिलाइए। हमें नहीं आना चाहिए बहकावे में लालच करना या सोच विचार कर। हमें नहीं आना चाहिए बहकावे में। अच्छा नहीं होता है, क्या अच्छा नहीं होता है? लालच करना। लालच करना अच्छा नहीं होता है। हमें हर काम करना चाहिए सोच विचार कर, तो इसको मैंने मिला दिया सोच विचार कर। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। हमें दिए गए शब्दों से वाक्य बनाना है। मिश्री, मिश्री का स्वाद मीठा होता है। संन्यासी, संन्यासी का हम लिख देंगे संन्यासी भजन करता है। घात, बिल्ली घात लगाए बैठी है। झट, उसने झट से, उसने झट से खा लिया। ये हमने शब्दों के वाक्य बना लिए। और अब है जीव जंतुओं की को उनकी बोली से मिलाइए। तो सबसे पहले कौन सा है, क्या है? कुत्ता। कुत्ता कैसे बोलता है? कुत्ता बोलता है भौं भौं। तो हमने इसको नंबर थ्री से मिला दिया। नेक्स्ट है चिड़िया। चिड़िया कैसे बोलती है बच्चों? चिड़िया जो बोलती है, चिड़िया बोलती है चीची चीची। और चूहा कैसे बोलता है? चूहा चू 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 बोलता है। और कौवा काव काव। तो हमने इनकी बोलियों से इनका सही मिलान कर दिया।
अब है नीचे देख लिखे वाक्यों को पढ़िए और समझिए। देख मिठाई मन ललचाया, उसके मुंह में पानी आया। यानी कि मिठाई देखकर उसका मन ललचा गया और उसके मुंह में पानी आ गया। मुंह में पानी आना एक मुहावरा होता है, मुंह में पानी आ गया कि खाना इतना अच्छा था कि मेरे मुंह में पानी आ गया। मतलब मुंह में पानी का मतलब होता है कि मुझे बहुत ज़्यादा, मेरे मुंह में इतना पानी है कि मुझे बहुत ज़्यादा लालच आ गया। तो इसका अर्थ है मुंह में पानी आना का मतलब ललचाना। अब है नीचे लिखे मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाइए। अर्थ लिख, सबसे पहले है अंगूठा दिखाना। अंगूठा दिखाना मतलब कि उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया, मुझे मना कर दिया। भीगी बिल्ली बनना, भीगी बिल्ली मतलब डर के मारे आप कुछ नहीं बोल पाएंगे। अध्यापक के सामने सीता हमेशा भीगी बिल्ली बनी रहती है। मैंने उससे जब कॉपी मांगी तो उसने मुझे अंगूठा दिखा दिया। ठीक, ये हमारे इसके वाक्य थे। और आपने लालची किसान की कहानी पढ़ी होगी, चित्रों को देखकर कहानी पूरी कीजिए। ये कहानी बच्चों आप अगर अपने पढ़ी है एक सोने के अंडे देने वाली लालची किसान की, तो इस कहानी को आप खुद अपनी कॉपी पे, इस पे, बुक पे लिखेंगे। बहुत शॉर्ट में आप इस कहानी को लिखेंगे कि जो एक किसान था जो बहुत लालची था, उसके पास एक मुर्गी थी और मुर्गी जो थी वो रोज एक सोने का अंडा देती थी। तो उस किसान ने सोचा कि ये मुर्गी रोज मुझे एक सोने का अंडा देती है, क्यों ना उसके मन में लालच आ गया। तो उसने सोचा क्यों ना अगर मैं उस मुर्गी को ही काट दूं तो मेरे को तो बहुत सारे एक साथ खूब सारे अंडे मिल जाएंगे। और ऐसे करके उसने उस मुर्गी को लालच में मार दिया और उसको एक भी अंडा नहीं मिला। तो वो जो किसान था कितना लालची था। और इससे हमें ये भी शिक्षा मिलती है बच्चों कि हमें कभी भी लालच नहीं करना है, क्योंकि लालच का फल हमेशा बहुत ही बुरा होता है। तो बच्चों ये वाली कहानी जो है वो आप अपनी बुक पे अपने शब्दों में अवश्य लिखेंगे। और इसके साथ आज का मेरा पाठ यहीं समाप्त होता है। बहुत जल्दी आपके साथ फिर आएंगे एक न्यू चैप्टर के साथ। तब तक के लिए happy learning and take care.